तो यार welcome to another episode of Nerdy News, जहां आपको वीकली हर मंडे को पॉप कल्चर एंड हॉलीवुड से रिलेटेड ऐसे कमाल के अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो एज ऑलवेज कोई भी अपडेट मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस वीक रिलीज हुए मूवी गॉडजिला माइनस वन। तो हाँ, लिमिटेड रिलीज इसको मिला है, हर कंट्री में ये मूवी रिलीज नहीं हुई है। ये एक जापानीज मूवी है, आपको पता होगा ही। तो इसके रिव्यूज आ चुके हैं सारे ऑडियंस एंड क्रिटिक्स सबके तरफ से, और इस मूवी को काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। अभी अगर रॉटन टोमेटोज की बात करूं तो 97% क्रिटिक्स ने और 98% ऑडियंस ने इस मूवी को पसंद किया है। और भाई इंडिया में सब डिमांड कर रहे हैं कि इस मूवी को यहाँ रिलीज किया जाए। वैसे बता दूं कि इस मूवी का बजट 15 या 20 मिलियन ही है लगभग, और अभी तक इस मूवी ने already world wide 30 million dollar से ऊपर का कलेक्शन कर लिया है। तो हाँ, ये मूवी तो काफी अच्छी जा रही है, काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। वैसे गॉडजिला की बात हो ही रही है तो मॉन्स्टरवर्स से Godzilla X Kong the new empire के ये दो नए ऑफिशियल पोस्टर्स रिलीज किए गए हैं, और इवन ये कुछ फर्स्ट लुक्स भी, which means कि इसका भी ट्रेलर जल्द ही आने वाला है। अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है कि गॉडजिला पे इतनी सारी मूवीज क्यों बन रही है, क्या चल रहा है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि गॉडजिला की पूरी हिस्ट्री वाला वीडियो मेरे चैनल पे जरूर चेकआउट करना। चलो अब आगे बढ़ते हैं Spider-Man 4 पर। तो फैंस कई दिनों से डिमांड कर रहे हैं कि Spider-Man 4 का आप कुछ अनाउंस करो, कुछ रिवील करो, कुछ नई अपडेट लाओ इस मूवी को लेकर। तो हाँ, इसी पे टॉम हॉलैंड से पूछा गया कि Spider-Man 4 का क्या चल रहा है, क्या वो इस कैरेक्टर में रिटर्न कर रहे हैं, जिस पे टॉम हॉलैंड ने क्लियरली बोल दिया है कि वो इस कैरेक्टर में तब तक अब रिटर्न नहीं करेंगे जब तक इस कैरेक्टर को प्रॉपर स्टोरी नहीं मिलेगा। उन्होंने बोला कि Spiderman Homecoming, Spiderman Far From Home and Spiderman No Way Home, तीनों ही मूवी में उनके कैरेक्टर का आर्क बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे से ये ऊपर की तरफ ग्राफ में गया है, और वो नहीं चाहते कि वो कोई ऐसी मूवी कर ले, वो कोई ऐसा प्लॉट चूज कर ले, वो कोई ऐसी स्टोरी चूज कर ले जिसमें उनका ग्राफ सडनली नीचे ड्रॉप हो जाए। तो इसलिए वो Spider-Man 4 में तभी रिटर्न करेंगे जब उनको स्टोरी वर्थ it लगेगी, कैरेक्टर आर्क वर्थ it लगेगा। उन्होंने ये भी बोला कि स्पाइडरमैन उनका फेवरेट कैरेक्टर है प्ले करने के लिए, क्योंकि इसी मूवी ने, इसी कैरेक्टर ने उनका करियर बनाया है। तो हाँ, let's see Spider-Man 4 कब आती है, पर हाँ ये मूवी आएगी फॉर श्योर। और जितना डिले हो रहा है मुझे लग रहा है बेटर है कि एटलीस्ट हमें बेटर स्क्रिप्ट, बेटर मूवी मिलेगी। आपके क्या ओपिनियन है कमेंट में जरूर बताना। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं अपने फेवरेट सेक्शन छोटे मगर मेजर अपडेट्स पे, जहां सबसे पहले तो विल स्मिथ ने स्टेटमेंट दिया है I am legend 2 को लेकर। तो आपको पता ही होगा कि I am legend 2 को अनाउंस कर दिया गया था कि हाँ ये मूवी आने वाली है। इसी पे अपडेट देते हुए विल स्मिथ ने रिवील किया कि स्क्रिप्ट ऑलरेडी उनके पास आ चुकी है, उनका और माइकल बी जॉर्डन का डिस्कशन भी चल रहा है इस मूवी को लेकर। और उन्होंने ये बोला कि I am legend का अगर आपको पता होगा तो दो एंडिंग थे, तो वो सेकंड एंडिंग को ले रहे हैं जो कि डायरेक्टली डीवीडी या ब्लू रे में रिलीज किया गया था। अगर आपने I am legend देखी होगी तो आपको पता होगा कि ओरिजिनल एंडिंग में विल स्मिथ का कैरेक्टर मारा गया था, बट ब्लू रे वाले एंडिंग में विल स्मिथ का कैरेक्टर सर्वाइव कर गया था। तो हाँ, उसी एंडिंग को फॉलो करते हुए इस मूवी का सीक्वल बनने वाला है। Then यहीं पर कुछ नए मूवीज एंड सीरीज की फिल्मिंग स्टार्ट हो चुकी है, जहां सबसे पहले तो लास्ट ऑफ अस है जिसके सीजन टू का सब वेट कर रहे हैं, तो इसकी फिल्मिंग जो है नेक्स्ट ईयर फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी। फिर इवन नेटफ्लिक्स के सैंडमैन की सीजन टू का भी सब वेट कर रहे हैं, तो इसकी भी फिल्मिंग स्टार्ट हो चुकी है और साथ ही ये एक इमेज भी रिलीज किया गया सेट से। फिर हाँ, सोनिक थ्री पे भी काम स्टार्ट हो चुका है, उसका भी ये एक फोटो शेयर किया गया और ये मूवी नेक्स्ट ईयर दिसंबर में रिलीज होगी। फिर यहीं पर गेमर्स के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है कि भाई जी टी ए सिक्स का ट्रेलर इसी वीक मतलब पांच दिसंबर को रिलीज किया जाने वाला है और फाइनली हमें इतने सालों के वेट के बाद जी टी ए सिक्स मिलने वाला है। तो चलो देखते हैं उसका ट्रेलर कैसा रहेगा। Then Zack Snyder ने नए डीसीयू पे कमेंट किया है, जेम्स गन पे कमेंट किया है। उनसे जब एक रेबल मून के इंटरव्यू में पूछा गया कि जेम्स गन के नए डीसीयू पे उनके क्या रिएक्शन है, तो उन्होंने बोला कि उनकी और जेम्स गन की बात हुई है और वो उन्हें न्यू डीसीयू के लिए पॉजिटिवली बस विश ही कर सकते हैं, तो all the best to him. उन्होंने ये भी बोला कि वो चाहते हैं कि ये जो नया डीसीयू है वो काम करे। फिर इंटरव्यू में ही उनसे पूछा गया कि क्या चांसेस हैं कि वो डीसीयू में रिटर्न करेंगे एज डायरेक्टर। उन्होंने बोला कि वो तभी रिटर्न करेंगे जब उन्हें the dark night का एक ऑथेंटिक ऑनेस्ट अडेप्टेशन करने का मौका मिलेगा। तो हाँ, let's see ऐसा होता है या नहीं नए डीसीयू में। वैसे जैक स्नाइडर की तरफ से ये भी रिवील हुआ कि उन्होंने ब्लड एंड एशेस की जो स्टोरी लाइन थी उसके राइट्स वापस ले लिए हैं। आपको अगर नहीं पता तो बता दूं कि ब्लड एंड एशेस की जो स्क्रिप्ट थी उसे ओरिजिनली 300 की सीक्वल के जैसा पिच किया गया था, लेकिन ये मूवी कभी बनी नहीं और 300 का कुछ और ही हो गया। तो हाँ, अब वो स्क्रिप्ट के राइट्स वापस जैक स्नाइडर के पास हैं, तो मे बी इन फ्यूचर हमें 300 जैसा कुछ नया देखने को मिल सकता है। फिर हाँ, यहीं पर the boys की यूनिवर्स से ये भी रिवील हुआ कि जेनवी के जैसा एक और स्पिन ऑफ सीरीज प्लान किया जा रहा है the boys को लेकर, the boys Mexico, जिसमें यहाँ मैक्सिकन सुपर हीरोज और उधर की पॉलिटिकल एंगल पे फोकस किया जाएगा। तो यार ये थे छोटे मगर मेजर अपडेट्स। अब आगे बढ़ते हैं बॉब आइगर पे। तो बॉब आइगर ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में बहुत सारे नए स्टेटमेंट्स दिए हैं, एक एक करके मैं उनके मेजर जो स्टेटमेंट्स थे वो कवर कर लेता हूँ। तो सबसे पहले तो उन्होंने दी मार्वल्स के फेलियर पे बात करते हुए बोला कि जो एग्जीक्यूटिव्स थे वो इतने ज्यादा कंटेंट में इतने ज्यादा बिजी हो गए कि उन्होंने दी मार्वल्स को प्रॉपरली सुपरवाइज किया ही नहीं है। उन्होंने बोला कि दी मार्वल्स जो मूवी है वो कोविड के टाइम फिल्म किया गया था और उस टाइम एग्जीक्यूटिव्स अपना हंड्रेड परसेंट इस मूवी को नहीं दे पाए, इसलिए ये मूवी फेल हुई है। एंड क्लियरली उन्होंने अपने स्टेटमेंट में क्वांटिटी को भी हाईलाइट किया कि क्वांटिटी इतनी ज़्यादा हो रही है कि एग्जीक्यूटिव्स अपना हंड्रेड परसेंट दे नहीं पा रहे हैं, इसलिए उन्होंने अब क्लियरली मेंशन किया है कि अब से डिज्नी फोकस करेगा क्वालिटी ओवर क्वांटिटी पे। वैसे ये स्टेटमेंट उन्होंने ऑलरेडी तीन चार बार दिया है, लेकिन उसके बाद भी हमें क्वांटिटी ही मिलता है, क्वालिटी बहुत कम हो जाती है। तो let's see ऐसा फ्यूचर में इंप्रूवमेंट होता है या नहीं। वैसे यहाँ डिज्नी के क्रिएटर्स डायरेक्टर्स को टारगेट करते हुए बॉब आइगर ने यह भी स्टेटमेंट दिया है कि अभी के जो क्रिएटर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, वो सोसाइटी को अपने मूवीज के थ्रू एक मैसेज देना चाहते हैं, लेकिन वो भूल चुके हैं कि कंटेंट देना, एंटरटेनमेंट देना उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी है, मैसेज देना सेकेंडरी है। उन्होंने एग्जैक्ट ये बोला कि वर्ल्ड को एक पॉजिटिव मैसेज देना अच्छी बात है, लेकिन वो उनकी प्रायोरिटी नहीं, वो सेकेंडरी प्रायोरिटी होनी चाहिए। पहला प्रायोरिटी अच्छा कंटेंट होना चाहिए। तो let's see इतने सारे स्टेटमेंट्स पे खुद डिज्नी वाले स्टैब्लिश करते हैं अपने आप को या नहीं। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं इस वीक रिलीज हुए कुछ अमेजिंग ट्रेलर्स पे। तो हाँ, सबसे पहले बता दूं कि इस वीक 25 से भी ज्यादा मूवीज एंड सीरीज का ट्रेलर्स रिलीज किया गया। उनमें से जो मेजर मेजर है मैं मेंशन कर देता हूँ। सबसे पहले तो हेलो की सीजन 2 का एक ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज किया गया। मुझे तो अमेजिंग लगा, लेकिन हाँ मैंने सीजन 1 नहीं देखा है, आप लोग चाहो तो जरूर देखना। Then Amazon prime पे फॉलोड करके एक सीरीज आने वाली है, उसके ये एक 3 नए ऑफिशियल पोस्टर्स रिलीज किए गए, साथ ही एक ऑफिशियल ट्रेलर भी। And trust me trailer amazing है। ये सीरीज नेक्स्ट ईयर 12 अप्रैल से स्ट्रीम होना स्टार्ट हो जाएगी। Then सबसे अमेजिंग ट्रेलर द बॉयज की सीजन 4 का भी एक ऑफिशियल ट्रेलर रिवील कर दिया गया, जिसको फैंस काफी ज्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। वैसे हाँ, इसका ये एक पोस्टर बहुत पहले रिवील किया गया था, जो कि ऑलरेडी ड्रैपस्टर डॉट कॉम पे अवेलेबल है। आप लोग चाहो तो परचेस करके अपने दीवार पे लगा सकते हो। पोस्टर्स की बात हो ही रही है तो House of the Dragon season 2 के ये दो ऑफिशियल पोस्टर्स रिलीज किए गए, साथ ही इसका ट्रेलर भी रिवील कर दिया गया है। भाई क्या ही ऑसम ट्रेलर है, एक बार जरूर चेकआउट करना। फिर मैड मैक्स फ्रेंचाइज के फैन हो और क्रिस हेम्सवर्थ को भी इस फ्रेंचाइज में देखना है तो आपके लिए मैड मैक्स फ्यूरियोसा का ट्रेलर रिवील कर दिया गया है। इसमें क्रिस हेम्सवर्थ बिल्कुल ही अलग लुक में है। आपने ट्रेलर देखा होगा तो फॉर श्योर आप उनको पहचान नहीं पाए होगे। तो हाँ, इसका ट्रेलर भी अमेजिंग है। और जाते जाते दो और नए ऑफिशियल पोस्टर्स रिलीज किए गए हैं। सबसे पहले तो पर्सी जैक्सन की जो सीरीज आ रही है उसका ये पोस्टर रिलीज हुआ, एंड जैक स्नाइडर का रेबल मून पार्ट 1 जो आने वाला है इसी साल 22 दिसंबर को, उसका भी ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज हो चुका है। तो हाँ यार, ये थे इस वीक के अपडेट्स। होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होंगे। इफ हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड ऑब्वियसली ऐसी अमेजिंग कंटेंट के लिए एंड वीकली अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। द बॉयज का एनालिसिस देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और गॉडजिला की सिनेमैटिक हिस्ट्री जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.